गुड आफ्टरनून प्यारे बच्चों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आज के इस स्पेशल क्लास में, जहां पे हम सभी लोग एक कंप्लीट पेपर का डीप एनालिसिस करने वाले हैं। सेशन बहुत ही इंफॉर्मेटिव होगा, लास्ट तक अटेंड करिएगा और एक एक पॉइंट को बड़ी बारीकी से सीखने और समझने की कोशिश करिएगा, ठीक है। ओके बच्चों, अब बच्चों एक बार कमेंट में बता दीजिए, मैं audible and visible to all of you. क्या मेरी आवाज आप सभी तक पहुंच रही है? आप मुझे देख पा रहे, सुन पा रहे, सब ठीक ठाक है? तो फिर सेशन को आगे बढ़ाया जाए और इस बैच के इस एपिसोड में हम लोग कुछ बढ़िया तरीके से कुछ नए नए क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करते हैं। देखो यार, कल से CHSL का एग्जाम स्टार्ट है ना, कल से एग्जाम शुरू है। हम लोग आ, कल से जो एग्जाम से स्टार्ट हो रहा है उसमें सेंटर पे हो सकता है मेरी मेरी जो है रिस्पॉन्सिबिलिटी हो सेंटर पे रहने की, जहाँ पे एग्जाम रिव्यू वगैरह कलेक्ट करेंगे हम बच्चों से। सो, बाकी आप सभी लोग की प्रिपरेशन तो CHSL के लिए बढ़िया ही होगी ना, क्यों बच्चों? CHSL के लिए आप सभी की प्रिपरेशन तो बढ़िया ही होगी ना? ऐसा तो नहीं कि कहीं से किसी बात पे डर लग रहा है? लग रहा है क्या? प्रिपरेशन अच्छी है तो डर लगना अच्छी बात है, है ना? प्रिपरेशन अच्छी है तो डर लगना बहुत अच्छी बात है। प्रिपरेशन गड़बड़ है और फिर डर लग रहा है तो उससे उस पर मैं कुछ नहीं कर सकता। प्रिपरेशन अच्छी है और आपको खूब अच्छे से डर लग रहा है तो टेंशन मत लीजिए, डर आपका कुछ बिगाड़ नहीं पाएगा, ठीक है। प्रिपरेशन अच्छी है और डर लग रहा है तो ये डर की कोई औकात नहीं है, ये आपका कुछ बिगाड़ नहीं पाएगा बच्चों। आप कॉन्फिडेंट रहो, बिंदास। डर डर लग रहा है तो डरते डरते चले जाना एग्जाम देने के लिए, ठीक, आराम से। जब आप वहां पे सेंटर पे बैठना, आपके सामने स्क्रीन होगी, एक लंबी सांस लेना और उसके बाद चिल होके आराम से प्रिपरेशन में लग जाना, ठीक है। मतलब अपना पेपर सॉल्व करने में लग जाना। टेंशन नहीं लेना है कि डर लग रहा है, क्या होगा कैसा होगा, कुछ नहीं होता है। आज तक मुझे एक भी ऐसा बंदा नहीं मिला, मैं आपको बताता हूँ, तेरह साल हो गए मुझे पढ़ाते हुए, मुझे तेरह साल में एक भी ऐसा स्टूडेंट नहीं मिला जो ये कह रहा हो कि सर मुझे बहुत डर लग रहा था इसलिए मेरा पेपर खराब हो गया। आज जितने भी सिलेक्टेड कैंडिडेट्स हैं, किसी से भी पूछ लो, चाहे सेलेक्ट हो चाहे फेलियर हो, कोई भी हो, एक सिंगल पर्सन नहीं मिला जिसने ये कहा हो कि सर मुझे डर लग रहा था और मेरा पेपर खराब हो गया। नहीं है। तो डर किसी का कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा। आपको लग रहा है तो लगने दो, क्या कुछ कोई फर्क नहीं पड़ता है। तेरह साल से तेरह लाख कम से कम बच्चों को पढ़ाया होगा, ऑनलाइन ऑफलाइन मिला के शायद उससे भी ज्यादा, और इन सारे बच्चों में से किसी ने भी कभी नहीं कहा कि सर डर लग रहा है इसलिए पेपर खराब हुआ है। तो इसलिए आप चिंता मत करो, आपको डर लग रहा है तो वो सबको लगता है। एग्जाम देने जाओ, एग्जाम देकर आओ, पेपर अच्छा ही जाएगा, ठीक है। हाँ, घबराना नहीं है। चलो आगे बढ़ते हैं।
हम लोगों ने कल एक फुल पेपर सॉल्व किया था, आज फिर से एक फुल पेपर सॉल्व करेंगे। डेली बेसिस पे पीवाईक्यू शो चल रहा है, आज भी हम लोग पीवाईक्यू शो ही करने वाले हैं। फुल टेस्ट सॉल्व होगा, स्टेप टू सॉल्व कैसे सॉल्व करने हैं, बढ़िया से मेरे साथ प्रैक्टिस करिए अच्छे से और सीखिए यहाँ पर इन पूरे पेपर डिस्कशन के हिस्से को। <laughs> आप देख रहे हैं बारह बजे की ये क्लास, हर रोज हम लोग बारह बजे यहाँ पर जुड़ते हैं और फिर इसके बाद तीन बजे अगली क्लास भी हो जाएगी। ठीक है दोस्तों, चलिए पहला प्रश्न आपके सामने आ चुका है, शुरू करते हैं। तीस सेकंड का पोल हर प्रश्न पे मैं आपको दूंगा। शुरू हो जाइए दोस्तों आंसर करना। सही है, अच्छा है बेटा सीमा, एग्जाम देने सारे बच्चे जाओ, एग्जाम देने सारे बच्चे जाओ, एक्सपीरियंस मिलेगा। आपके एसएससी में अटेम्प्ट्स वाला सीन नहीं होता यूपीएससी के जैसा, तो साल दो हज़ार तेईस तो जाएगा ही जाएगा, तो एग्जाम दे के चले जाओ। ठीक है, यहाँ पे अटेम्प्ट्स का कोई सीन नहीं होता। आपका सवाल है my first task has to go for shopping, मेरा पहला टास्क शॉपिंग जाना है। वो कह रहा है मुझे पह, मेरा पहला टास्क शॉपिंग जाना है, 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 तो ये करना है। उस केस में हम हैज क्यों लगाएंगे, हैज तो पोजीशन होता है। आपको लिखना है my first task is to go for shopping, has to go for shopping, has तो पोजीशन के लिए होता है, है ना, तो इसका कोई सेंस ही नहीं था, इसलिए हैज हटा के इसकी जगह पर इज लगा दीजिए। माय फर्स्ट टास्क एक सिंगुलर सब्जेक्ट है और इसके लिए singular verb is, to go for shopping is the answer. सही जवाब आपका ऑप्शन नंबर टू हुआ। टू को कितना वोट मिला है? Seventy percent. बेस्ट संदीप, कृष्णा, शिवान, संजू, आकांक्षा, आदित्य, काफी बच्चे हैं। दूसरे प्रश्न पे आइए। दूसरा प्रश्न, in दो हज़ार तीन Delhi won the first clean cities international partner of the year award at its uh, bold efforts to curb air pollution and support alternative fuel initiatives. Come on everybody, come on everybody, speed से, स्पीड से, स्पीड से, स्पीड से, बढ़िया, शाबाश। समय समाप्त हुआ। ध्यान से पढ़ो सेंटेंस। इन दो हज़ार तीन पास्ट में होना चाहिए टेंस। दिल्ली जीता the first clean cities international partner of the year award, ये जीता, तो ये अवार्ड जीता। फिर इसके बाद क्या लिखा आपने? At at its bold efforts to curb air pollution, यानी एयर पोल्यूशन को कंट्रोल करने के बोल्ड एफर्ट्स के लिए ये जीता ना। एट तो तब लिखते जब आप किसके बाद कोई पॉइंट ऑफ प्लेस लगाए होते। इसको अवार्ड किस लिए मिला? क्योंकि इसने एयर पोल्यूशन को कंट्रोल किया, कंट्रोल किया उस चीज के लिए मिला। जब किसी चीज के लिए होता है तो प्रेपोजिशन वहां पे एट नहीं बल्कि प्रेपोजिशन फॉर आता है। तो प्यारे बच्चे आंसर में यहां पे एट की जगह पे फॉर लिखा जाएगा।
अब ये किस हिस्से में जाएगा आपका? सेकंड में, सेकंड में जाएगा। सेकंड इसका आंसर हो गया। 56% वोट आया। कुछ बच्चों ने तो 29% ए को टिक कर दिए। क्या है बाबू, ए को काहे टिक कर दिए? पास्ट की डेट है, पास्ट की वर्ब है। वन क्या जीता, तो दा लगा के फर्स्ट लिखेंगे क्योंकि ऑर्डिनल है। फिर clean cities international partner of the year award, ये तो नाम है, अवार्ड का नाम है, नाम में थोड़ी गड़बड़ी हो जाएगी दोस्तों। तो वो हिस्सा सही था, गलती केवल ऑप्शन नंबर सेकंड में थी। तीसरे पे आ जाओ, तीसरा प्रश्न आपके सामने, dash is not well with her. बहुत आसान है, बहुत आसान प्रश्न है। कम ऑन एवरीबॉडी, गुड बेटा, बहुत बढ़िया बेटा सीमा, रेगुलर क्लास में रहो, अच्छी हो जाएगी इंग्लिश। शाबाश, लॉजिक बहुत सिंपल है। <laughs> आपने लिखा dash is not well with her, उसके साथ बढ़िया नहीं है क्या? This is not well with her, always is not well with her, it is not well with her, all is not well. आपने मूवी सुनी होगी, देखी होगी, जिसमें all is well, all is not well हम बोलते हैं। देखिए ना मूवी, थ्री इडियट मूवी का dialogue, all is well, all is well, all is well, all is well, all is well बोलो, ऑल इज वेल बोलो, ऑल इज वेल। बच्चे ऑल इज वेल या ऑल इज नॉट वेल, किसी के साथ बढ़िया है या बढ़िया नहीं है, हम उसके साथ ऑल ही तो लगाएँगे। ऑल के साथ यहाँ पर इज क्यों आया, गेम को समझिए। एक्चुअली ऑल जो है ये अनकाउंटेबल नाउन के लिए हमेशा सिंगुलर होता है, काउंटेबल नाउन के लिए ये हमेशा प्लूरल होता है। तो यहाँ पर किसी के साथ कुछ अच्छा होना या नहीं होने की बात हो रही है, साथ कुछ होना या नहीं होना, यानी कि वो उसके हालचाल कि भैया तुम्हारा हाल कैसा है, ऑल इज वेल मतलब हाल इज अच्छा है, या ऑल इज नॉट वेल हाल अच्छा नहीं है। तो ये हाल चाल एक एब्स्ट्रैक्ट नाउन होता है जो कि अनकाउंटेबल है, इसलिए उसके केस में हम ऑल लगा सकते हैं। तो आंसर आपका ऑप्शन नंबर फोर हुआ इस प्रश्न का। फोर को वोट मिला है कितने परसेंट, कितने परसेंट? मात्र 44%। 44% में जो नाम है mister Beast, Krishna, Radhika, Akanksha, Sanju, Rimjhim, home and Tannu. आगे बढ़ो, चलो अगले प्रश्न पे आ जाओ, इस पे ट्राई करो। आज आप CHSL का पेपर लगा रहे हैं, ये CHSL का पेपर है, ठीक है, ये CHSL का पेपर है। सीजीएल का एग्जाम वैसे भी खत्म हो चुका है, कल से CHSL चालू है। A youth is dash who is not a child anymore and is yet to enter adulthood. बहुत आसान है, सोचो क्या हो सकता है, सोचो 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 सोचो। A youth is someone, no one, anyone, every.
देखिए आंसर ऑप्शन नंबर आपका ए नंबर समवन हो जाएगा सही जवाब। कैसे मेरे बच्चे? अ यूथ इज एवरी नहीं होता, क्योंकि एवरी के बाद हमेशा कोई नाउन चाहिए जो कि हमारे पास यहाँ पे है नहीं, तो ये कैंसिल हो गया। A youth is anyone, anyone कैसे लिख सकते हैं आप? यहाँ पे ये कहना चाह रहे हो कि एक यूथ वो इंसान होता है who is not a child, जो एक बच्चा नहीं है। एनी मोर आप आगे मेंशन कर चुके हो तो यहाँ पे नहीं होगा, नॉट इधर मेंशन कर चुके हो तो नो नहीं होगा, तो आपको पॉजिटिव वर्ड ही चाहिए, इसलिए आंसर जाएगा ऑप्शन ए के द्वार, और ए को मिले हैं 84%। क्या बात है, कृष्णा, राधिका, शिवांश, शैडो और भी बहुत सारे बच्चे हैं यहाँ पे। वेल डन गाइस। टोटल अगर नंबर दिखा दें 50 बच्चे, शाबाश। चलो अगले प्रश्न पे आ जाओ। प्रश्न नंबर 5, आपको बताना है बैनल का बेस्ट एक्सप्रेसेस मीनिंग कौन सा है, यानी बैनल का सिनोनिम बताना है। बहुत अच्छा वर्ड है banal. What is the synonym of banal? Banal का सिनोनिम क्या होना चाहिए? बैनल का सिनोनिम क्या होना चाहिए? क्या बात है, स्पीड से। Options are original, commonplace, distinctive या शार्प। मेरे बच्चे बैनल का सिनोनिम क्या होता है समझिए। Is the right answer of banal. Banal का मतलब होता है मामूली कोई चीज का होना, यानी ये जो वर्ड है इसका मतलब होता है मामूली, है ना। बैनल को बैनर से याद रखिए कि अरे यार ये कैसा बैनर बना के टंगवा दिया है तुमने, इतना मामूली बैनर है, इससे तो ऑडियंस अट्रैक्ट ही नहीं होगी। तो बैनर छपवाया गया, बड़ा ही बैनल था, यानी बहुत ही मामूली। मामूली के लिए एक वर्ड है that is common, common, commonplace. तो ये हमारा मामूली का सिनोनिम हो गया। बाकी डिस्टिंक्टिव मीन्स होता है बच्चे विशेष, शार्प मीन्स होता है बहुत ही तेज, ओरिजिनल का मतलब ओरिजिनल जो फेक नहीं है। सो हमारा आंसर गया ऑप्शन 2 के पास। 2 को वोट मिले हैं मात्र 6% और 6% में 5 बच्चे पास हुए, अंशिका, कार्तिक, रॉय और ये क्या नाम है, हिमांशु एंड पीयूष, 5 बच्चे कुल। ठीक है, कॉमन प्लेस इसी पे। गुड, नाउ मूविंग फर्दर, अगले सवाल पे ये रहा, कॉन्ट्राइट का बेस्ट एक्सप्रेसेस मीनिंग बताना है। डिटरमाइंड, स्पेसिफिक, डिवाइस या रिग्रेटफुल। सही जवाब कौन सा है कॉन्ट्राइट का, आप बता रहे हैं मुझे स्पीड से। कृष्णा, राधिका, नितिन, संजू, पूजा, सभी लोग, अनुराधा, स्पीड से बेटा, बढ़िया। सो <laughs> कॉन्ट्राइट का बेस्ट एक्सप्रेसेस मीनिंग अर्थात आपको कॉन्ट्राइट का सिमिलर मीनिंग बताना है, कॉन्ट्राइट का सिनोनिम बताना है। मेरे प्यारे बच्चों, कॉन्ट्राइट का मतलब होता है किसी चीज का पछतावा, पछतावा यानी कि रिग्रेट होना उसके लिए। सो रिग्रेटफुल इसका परफेक्ट सिनोनिम हो जाएगा, यानी आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी होगा इसके लिए। ठीक है, बाकी ऑप्शंस देखिए तो डिटरमाइंड मतलब कोई चीज के लिए निर्धारित होना, डिटरमाइंड होना, संकल्पित होना, संकल्प है। स्पेसिफिक मतलब कोई खास, कोई विशिष्ट, और डिवाइस होता है invent a new way of doing something, उसको डिवाइस कहते हैं। Just devise something to accomplish this job, यानी कि इस कार्य को पूरा करने के लिए कुछ नया तरीका खोजो। सो करेक्ट आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर रिग्रेटफुल फोर को। फोर को वोट मिले हैं सिक्सटी नाइन परसेंट और ये सिक्सटी नाइन में कुछ बच्चे ही आपके सामने। ठीक है, now moving further question number seven, opposite meaning of the given word. Benison का अपोजिट क्या होना चाहिए? बेनिसन, बेनिसन बनिए सन, बनिए के सन जो होते हैं, जब उनके दरवाजे पे कोई ब्राह्मण आता है तो उसके चरण जाके छूते हैं और आशीर्वाद लेते हैं। यानी बनिए के सन इतने लोगों से बेनिसन ले चुके होते हैं कि उनका जिंदगी हमेशा सुखमय होता है। राइट, सो बेनिसन का मतलब क्या है? आमीन, अप्रूवल, ब्लेसिंग, एक्सिक्रेशन। सही जवाब आपके सामने है ऑप्शन नंबर फोर। बच्चे मैंने आपको बताया कि बेनिसन बनिए के सन आशीर्वाद लेते हैं यानी ब्लेसिंग्स लेते हैं, तो इसका सिनोनिम होता है ये, लेकिन उसने आ, सवाल पूछा है कि अपोजिट बताइए। अपोजिट में होगा एक्सिक्रेशन, जिसका मतलब है दी एक्ट ऑफ कर्सिंग और डिनाउंसिंग समवन, किसी को कर्स करना, किसी को श्राप देना, तो आशीर्वाद का उल्टा तो यही हो जाएगा, श्राप, श्राप। सो आपका करेक्ट आंसर ऑप्शन ये होगा। ठीक है, फॉर अदर ऑप्शंस में जाइए तो आमीन होता है एक word used at the end of prayers by Christians and Jews. आप देखिए आमीन ऐसे बोलते हैं ना, आमीन, मुस्लिम रिलीजन में भी आमीन शब्द बोलते हैं, ये वही है। अप्रूवल होता है, एग्रीमेंट, ब्लेसिंग है, आशीर्वाद है, तो ये आपका सिनोनिम है और ये आपका एंटोनिम है, किसका? बेनिसन का। तो सही जवाब जाएगा ऑप्शन नंबर फोर को। फोर को वोट मिला है केवल ट्वेंटी फाइव परसेंट। आप सब भी डायरेक्शन इतनी बार बोला मैंने, फिर भी आप घुस गए ऑप्शन सी में, जबकि मैं बोल रहा हूं कि इसका मतलब होता है आशीर्वाद। बनिए के सन, बनिए के सन, लेते बेनिसन, फिर भी गड़बड़ कर गए आप। <laughs> चलो नेक्स्ट प्रश्न है आठवां, D R A W N drawn, इसका भी अपोजिट मीनिंग आप बताएंगे। ऑप्शन है tense, thin, relaxed and drained. Drawn कहते तुम्हारा बुद्धि पूरा ड्रॉन्ड हो चुका है, तो इसका उल्टा क्या हो जाएगा भैया? तनी लेट ले ताकि तुमको क्या मिल सके। चार ऑप्शंस हैं, टेंस मिल सके, थिन मिल सके, रिलैक्स्ड हो सको और तुम ड्रेन्ड हो सको। और जवाब होगा बच्चे रिलैक्स्ड। रिलैक्स्ड का मतलब है नॉट वरीड और टेंस। तो ड्रॉन का मतलब होता है लुकिंग टायर्ड, कहते हैं ना तुम्हारा बुद्धि एकदम ड्रॉन्ड हो चुका है, थक गया एकदम से, तो उसका अपोजिट हो जाएगा थोड़ा सा रिलैक्स्ड हो जाए, रिलैक्स्ड मोड में एकदम से ऐसे। So that is the opposite word of drawn guys. बाकी टेंस हो गया, ये इसका सिनोनिम है, लेकिन उसने जवाब एंटोनिम का मांगा है, तो आपका एंटोनिम होगा रिलैक्स्ड, ठीक है। बाकी ऑप्शंस देख लीजिए। ड्रेन्ड मतलब होता है to flow away, to make a liquid flow away, कोई गंदी चीज को बहाना ड्रेन करना कहलाता है दोस्तों। थिन मतलब हो गया पतला, ठीक है। तो ये सारे ऑप्शंस हुए, जवाब जाएगा ऑप्शन नंबर सी को, टिक करके देख लीजिए। तिरसठ परसेंट वोट है। सैनी, बेस्ट, राधिका, कविता, अर्का, कृष्णा, पीयूष, काफी बच्चे हैं जिन्होंने अच्छा परफॉर्म किया। हम बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। Parajumble P Q R. Animal, all animals have have memory, animals do not, sensational but some. आसान है, कम ऑन एवरीबॉडी, स्पीड से आंसर करिए फटाफट सोच के। वेरी गुड, बहुत अच्छे। ऑल एनिमल्स हैव लिखा आपने, ठीक है ना, ऑल एनिमल्स हैव। यहां पे आपने लिखा है सेंसेशनल बट सम, सम कौन, some animals do not have memory, है ना, यही आएगा। तो ऑल एनिमल्स हैव क्या, सारे एनिमल्स के पास सेंसेशन है, but some animals do not have memory. So सही जवाब आपका यही है। ऑल, ये आपका देखो क्या है तीसरा, यानी आर पी क्यू ने, R Q P, sorry R Q P, all animals have R sensation but some animals do not have memory, है ना, ये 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 हो गया। आर क्यू पी आपका ऑप्शन नंबर थ्री पे है, टिक कर लीजिए। 85% वोट है। मिस्टर बेस्ट, रागिनी, रा, रोहिणी, अनुज, शिवांश, तनु, काफी बच्चे। नाउ मूविंग फर्दर हमारे अगले प्रश्न की ओर, ये लीजिए। एक्टिव पैसिव वॉइस है, she opened the lock, she opened the lock, that's a very simple question. आपके एग्जाम में एक्टिव पैसिव वॉइस भी आएगा कल और आसान आएगा, घबराना मत, जो पढ़ा है वही आएगा एग्जाम में। सवाल है शी ओपेंड द लॉक, आपको वॉइस चेंज में पूरा फोकस सबसे पहले वर्ब पे होना चाहिए। आपने देखा वर्ब आपकी पास्ट टेंस की है तो पास्ट की पैसिव बनाओगे तो वॉज वर के साथ थर्ड फॉर्म आएगा, इसमें नहीं है और इन दोनों में भी नहीं है, बस जिसमें वॉज वर है वही उसका आंसर है। आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड होगा इस प्रश्न का। सेकंड को वोट किया है आप में से 90% बच्चों के, जिसमें से है कविता, बेस्ट, शिवांश, फ्रॉस्टी, रागनी, तन्नू और बहुत बच्चे हैं, 70 टोटल बच्चों के आंसर सही हैं। चलिए सारे बच्चे आंसर कर दिया करो, सब बच्चे कमेंट ही नहीं कर रहे हैं अभी। Ram said I met her yesterday, इधर पास्ट है, इधर भी पास्ट है और ये यस्टरडे, बस यही तीन बदले जाएंगे और आए है, आए फर्स्ट पर्सन। चलिए फटाफट दोस्तों।
स्पीड से, बहुत ही बढ़िया। सबसे पहले आपका आई राम के हिसाब से हो जाएगा ही, मेट हो जाएगा had met, past indefinite change into past perfect, है ना। तो ही हैड मेट चाहिए, ही हैड मेट, यहाँ पे मीट लिख दिया, यहाँ पे हैड गायब है, यहाँ पर भी कुछ है ही नहीं है यहाँ पे, तो आपके पास केवल एक ऑप्शन बचता है, option number C, option number C, Ram said that he had met her the day before. समझ में आया? जवाब गया ऑप्शन सी को। एलिमिनेशन से करो, कभी गलत नहीं होगा। कैसे 71 हो गया भाई? थोड़ा सा सेंटेंस हल्का सा साइज बड़ा होता है सेंटेंस का, आप लोग गड़बड़ करके बैठ जाते हो सेंटेंस में। सब्जेक्ट, ओ सॉरी, संदीप, कविता, राधे राधे, आदित्य, रागनी और भी बहुत सारे बच्चे हैं, 53 टोटल बच्चे हैं यहाँ पे। चलो 12 नंबर के प्रश्न पे आ जाइए। पोजेशन, यही तो सवाल भी पूछा था सीजीएल में। सीजीएल में ये वाला प्रश्न मिस स्पेल्ट में पूछा गया था, बोला था करेक्टली स्पेल्ट बताओ, कौन सा स्पेलिंग करेक्ट है। पोजेशन पी से शुरू होता है, उसके बाद ओ आता है और उसके बाद आप बताइए। Come on everybody, P O double S E double S I O N, है ना, P O double S E double S I O N. Answer option C, sorry C कह रहा हूं, क्या अंडरलाइन किया, two. So P O double S E double S I O N, possession ये होता है, पोजेशन का मतलब होता है हिंदी में अधिकार, है ना, कि भैया हमें पोजेशन कब मिलेगा, मतलब हमें अधिकार कब मिलेगा। तो इसका जवाब गया ऑप्शन नंबर टू को। टू को मिला है 86% वोट। ये देख लीजिए अपने अपने नाम, ठीक है। अगला प्रश्न क्लोज टेस्ट पर है बाबूजी। वाह भाई वाह, 45 सेकंड पहला प्रश्न है। We must remember that we cannot create a draconian state dash order to end corruption. ये तो बड़ा सा आसानी सा फ्रेज आ गया है। आप में से किसी का सेंटर नोएडा सेक्टर 62 है क्या? CHSL एग्जाम का कल, अगर कल किसी का नोएडा सेक्टर 62 होगा तो मैं मिलूंगा आपसे। कल हमारा है नोएडा सेक्टर 62 बच्चों। प्रयागराज तो हमारा घर ही है, वहां पे तो हम कभी भी चले जा सकते हैं, उसके लिए रिव्यू लेने जरूरी जाएंगे प्रयागराज, दिल्ली से प्रयागराज।
<coughs> चलिए प्यारे बच्चों, यहाँ पे लिखा है ऑर्डर टू, ये सही फ्रेज होता है इन ऑर्डर टू, और हमारे इन है ऑप्शन नंबर थ्री में, ठीक है। तो ये फ्रेज ही था, इसमें कुछ ग्रामर नहीं था भाइयों, सिंपल था। सत्यम, रागनी, फ्रॉस्टी, रीजा, शिवांश कृष्णा। चलो आ जाओ, फोर्टी नंबर क्वेश्चन, थर्टी सेकेंड्स काफी है। Moral, the moral transformation of civil society must be dash and based on persuasive leadership. बच्चे मस्ट बी, बी के बाद लिखना है। जब आप किसी भी मोडाल के साथ मस्ट लिखना है, M U S T, must be, किसी भी मोडाल के साथ जब बी लगाते हो तो या तो मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है, या तो कोई एडजेक्टिव आता है, क्योंकि बी के बाद तो एडजेक्टिव आता है, या तो आईएनजी फॉर्म आती है, ये एक्टिव वॉइस होता है, ये पैसिव वॉइस होता है और ये एडजेक्टिव है। तुम्हारे दिए हुए ऑप्शंस में ना आईएनजी फॉर्म है ना थर्ड फॉर्म है, तो बस एडजेक्टिव का दरवाजा खटखटा दो, दैट इज नेचुरल। जवाब होगा नेचुरल होना चाहिए भाई, ये नेचुरल है, ए नहीं बी है, टू करो इसको, ठीक है। नेचुरल आपको एडजेक्टिव चाहिए, नेचर तो नाउन है, नेचुरलिज्म आईएसएम वाला भी नाउन होता है, नेचुरली एडवर्ब होता है, नेचुरल एडजेक्टिव होता है। तो आपका करेक्ट जवाब हुआ इस वाले प्रश्न पे ऑप्शन नंबर टू, 86% वोट है। देख लीजिए अपना अपना नाम, शाबाश, बहुत अच्छा कर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 15, क्या है इसमें? A dash definition of a sustainable lifestyle must be voluntarily accepted. आ लिखा, फिर ब्लैंक किया, डेफिनेशन नाउन लिख दिया। अब आप इतना तो अंदाजा लगा ही सकते हैं ना कि एक नाउन के पहले हम क्या लिखते हैं पार्ट्स ऑफ स्पीच में? एडजेक्टिव। दिए हुए ऑप्शन से एडजेक्टिव चाहिए। Clearly, clarity, clarification and clear. First, second, third adjective नहीं है। क्लियरली एडवर्ब है, क्लियरिटी नाउन है, क्लेरिफिकेशन नाउन है, वो केवल क्लियर आपका एडजेक्टिव है। इसका जवाब हो गया option number four, that is clear. चौरासी परसेंट वोट है आपके सामने कुछ नाम। प्रश्न नंबर सोलह करिए। Only dash will be competitive urge to make more and more money and. बहुत ही आसान है। Come on everybody, केवल तब, केवल तब, केवल तब, ओनली देन, ओनली देन, केवल तब। ऑप्शन नंबर फोर में बैठा हुआ है ओनली देन, यानी केवल तब। सही जवाब 76 परसेंट। शीतल, फ्रॉस्टी, शिवांश, आदित्य, आदिका, राधिका, तनु साहब जी, बहुत बढ़िया। 16 नंबर क्वेश्चन पे आ जाइए, ये तो आंसर है। 17 नंबर क्वेश्चन पे आ जाइए, ठीक है। Money should become meaningful, moral and deeply dash. Meaningful adjective है, मोरल एडजेक्टिव है एंड डीपली एडवर्ब लगा के फिर एडजेक्टिव चाहिए, क्योंकि मनी शुड बिकम होना चाहिए तो ये होना चाहिए। क्या होना चाहिए? बिल्कुल सही जवाब। एंड सेटिस्फाइंग प्रेजेंट पार्टिसिपल का एडजेक्टिव माना जाता है ये दोस्तों। आंसर ऑप्शन नंबर फोर को गया 55 परसेंट। बेस्ट तनु छोटा Rathore, Frosty Krishna, very good. 17 के बाद 18 नंबर का प्रश्न है क्या ये? Idioms and phrases, be out of order, इसका क्या मतलब है? आपने कहा यार my fridge is out of order, my car is out of order, my watch is out of order, this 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 machine is out of order, this washing machine is out of order. यानी कोई भी चीज if out of order that means that particular thing has stopped working. आपके ऑप्शंस हैं some goods which are out of stocks, do something against the court's rule, a device not working properly और एट ऑल। जो चीज कार्य बिल्कुल भी नहीं करती है हम उसी को कहते हैं आउट ऑफ ऑर्डर। साठ परसेंट मैंने तो आंसर भी दे दिया था यार, मैंने तो आंसर भी दे दिया था, फिर भी कैसे गलत हो गया बच्चों? साठ परसेंट, कोई बात नहीं। अगला उन्नीस नंबर का सवाल क्या है? Idioms and phrase, a sight for sore eyes, एक नजर for sore eyes, sore eyes के लिए। और sight for sore eyes, what does it mean? इसका क्या मतलब होगा? Sight for sore eyes, speed से, a sight for sore eyes. चार ऑप्शंस हैं। An ugly sight unpleasant to the eyes, when one becomes tired of watching too much TV of reading or reading, a person or thing that one is extremely pleasant or relieved to see, and a beautiful sight that you can visualize even with closed eyes. जवाब ऑप्शन सी होगा, थ्री होगा, a person or thing that one is extremely pleased or relieved to see, उसको कहते हैं sight for sore eyes. Sore eyes है लेकिन उसको एक साइट मिल गया, एक नजर, एक दृष्टि मिल गई, बढ़िया से सुंदर नजारा दिख गया, उसको कहते हैं। सो इस पर जवाब जाएगा ऑप्शन थ्री को। 68% वोट, अमित बेस्ट, राधे रॉय, आयुष, काफी बच्चे।
सवाल अगला है आपके सामने। Rude in a मैं in a mean spirited and surly way, one word substitution. Affable है, चर्लिस है, कॉर्डियल है एंड जेंटील है। कम ऑन एवरीबॉडी, बहुत ही अच्छे बच्चे। ऑप्शंस में से सही जवाब ऑप्शन नंबर, सवाल था rude in a mean spirited and surly way, तो वो हो जाएगा हमारा चर्लिस, जिसको हम कहते हैं गंवार, ठीक है। अफेबल होता है प्लीजेंट होना, फ्रेंडली होना और इजी टू टॉक टू, जिससे आसानी से बात हो जाए। कॉर्डियल होता है फ्रेंडली, प्लीजेंट एंड फ्रेंडली, और जेंटील होता है behaving in a very polite way. तो सही जवाब आपका ऑप्शन नंबर सेकंड है। टिक किया तो वोट गया है इसको 76%। चलो अगले पे आ जाओ। 21, the act of remembering, talking और writing about events और experiences remembered from the past, उसको हम क्या कहते हैं? Anti, antithetic, desperate, conjecture, reminiscence. Come on everybody, very good, शाबाश। हम उसे कहते हैं ऑप्शन 4 में रेमिनिसेंस होता है, पुरानी याद में जाना। जवाब ऑप्शन नंबर 4 हो जाएगा। ये है आपके सवाल का जवाब, ठीक है। एंटीथेटिक मीन्स होता है being in a direct and unequivocal position, opposition पे होना। डिस्परेट होता है कंसिस्टिंग ऑफ पीपल और thing that are different from each other, desperate होता है। और कंजेक्चर होता है to guess about something without real proof और एविडेंस। सही जवाब इस प्रश्न का ऑप्शन बी है, सॉरी ऑप्शन नंबर ये है, ये रेमिनिसेंस है। ऑप्शन नंबर डी है, डी को टिक करें, ऑप्शन नंबर 4 को टिक करें, डी को टिक किया, 75% आपके सामने सारे बच्चे। अगला प्रश्न लीजिए दोस्तों, अंडरलाइंड सेगमेंट है, इंप्रूवमेंट ऑफ सेंटेंस का सवाल है। The diesel engines replaced the steam engines and the old first class coaches is replaced by coupes in a corridor.
Come on everybody. Payal Bharti बेटा English बेसिक से पढ़नी है, सो या तो ऐप पे बैच ले लो आप, या तो यूट्यूब की ये क्लास और सुबह आठ बजे की क्लास से इंप्रूव करो। टॉपिक वाइज बेसिक से पढ़नी है तो ऐप पे बैच ले लो, ज़्यादा अच्छा रहता है, सारे सब्जेक्ट्स पढ़ लोगे आप। <laughs> बच्चे प्लूरल सब्जेक्ट हो गया ना, ओल्ड फर्स्ट क्लास कोचेस, तो प्लूरल चाहिए था, और वर लिखोगे तो थर्ड फॉर्म चाहिए दोस्तों। तो correct answer option number second हो जाएगा इस प्रश्न पर। देखिए सड़सठ परसेंट वोट है। इसी प्रकार तो आंसर किए जाएंगे भाई। नेक्स्ट है we kept aside our clothes, clean our hiking boots and made sure we had our thick woollen socks. Come on everybody, सोचिए क्या होगा। आप टेंस पास्ट लिख रहे हो ना, केप्ट है यहाँ पे, मेड श्योर है, तो भैया उसको कहा है क्लीन कर दिए, उसको भी तो पास्ट करो। जवाब आपके ऑप्शन नंबर ए को जाएगा, क्योंकि सब कुछ पास्ट है तो ये भी पास्ट होना चाहिए, क्लीन्ड हो जाएगा ये answer. Second last question parajumble का सवाल है। आई से आई स्मॉल, क्या चीज, prayer whenever I ring, next assignment the doorbell और to my. Come on everybody, जब कभी भी मैं रिंग करता हूं क्या, द डोरबेल है ना, तो हमारा एक पेयर बनाना पड़ेगा, ए के बाद सी का, ए सी का पेयर होना चाहिए। ए सी का पेयर एक ही जगह है और वो है हमारा ऑप्शन नंबर फोर। इसमें ए बी है, इसमें ए के बाद कुछ नहीं, इसमें भी ए बी है, ए सी हमारे इसमें है, तो आंसर जाएगा इसके ऑप्शन नंबर थर्टी नाइन परसेंट। यार कहाँ गलती कर देते हो तुम लोग, हैं कुछ भी मतलब जबरदस्ती गलत सलत। Last question of the session, बताइए फ्लॉन्डर की सही स्पेलिंग, करेक्टली स्पेल्ड आपको देना है, correct spelling of flounder. Come on बच्चों, what is the correct spelling of flounder?
बच्चे आंसर ऑप्शन सेकंड है, F L O U N D E R, F L O U, F L O U N, F L O U N D E R का मतलब है कीचड़ में तड़फड़ाना। जैसे कीचड़ में गिर गए अब तड़फड़ा रहे हैं, उसको ना फ्लॉन्डर कहते हैं। तो सही जवाब आपके ऑप्शन नंबर सेकंड गया इस वाले प्रश्न पे। 37% इस पर वोट आ गया। सो, बच्चा लोग कितना स्कोर है, हम फाइनलिस्ट देखने से पहले एक बार मैं आप लोगों का जानना चाहूंगा कि आपने 25 में कितने सही किए, थोड़ा सा कमेंट में बताइए तो सही। लीडर बोर्ड पे पोजीशन हम बाद में चेक करेंगे, अभी पहले हमें जानना है कि आपने 25 में कितने सही किए। आदित्य के 21 सही हैं, और बताइए सारे बच्चे। 15 अक्षित वर्मा, बिस्ट के 22, 23 है कृष्णा, 23 है अक्षय झा, 25 में 23 है ललित के, ठीक है, 21, 20, 18, 19 ही किए हैं, उसमें से 18 सही है, सही है। बच्चों डेली क्लास में आओ यार, क्यों मिस करते हो? टाइम से रहा करो, 12 बजे क्लास होती है तो 12 बजे आ जाया करो यार आप लोग, ऐसे कैसे। आ जाओ फाइनलिस्ट देखते हैं। सो, आज का टॉपर है कृष्णा, दो झंडे वाला, फिर इसके बाद है मिस्टर बेस्ट शिवांश सितारे वाला, देख लो 5 स्टार है ना, स्टार बना के रखा है। ललित क्या लिखा ये बधौटिया, ठीक है। फिर आरका है, वाकर है, फ्रॉस्ट है, तन्नू है, अनन्या, श्वेता, राधिका, दीक्षा, होम, रेमझिम, प्रीति, आदित्य, आकांक्षा, साकिब, रागनी, कविता और बहुत सारे बच्चे। 155, सबके नाम लेना पॉसिबल नहीं है, लेकिन 155 बच्चों के आंसर यहाँ पे सही हुए हैं। बहुत ही बढ़िया बच्चे। तो ऐसे ही यार थोड़ा सा डेली आओ। डेली मेरी क्लास की जो टाइमिंग है वो है 12 PM। कल हो सकता है रिव्यू वगैरह में मैं बिजी रहूं तो शायद कल की क्लास का नहीं पता, लेकिन वैसे कोशिश करूंगा कि क्लास हो जाए आप लोगों की। ठीक है दोस्तों, तो ये सारी चीजें हैं यार। CHSL का एग्जाम कल से शुरू हो रहा है, आप सभी लोग अपनी प्रेजेंस बना के रखें, रेगुलर आएँ। और कंप्लीट हुआ यहाँ पे हम लोग डेली बेसिस पे 12 बजे जुड़ते हैं एक कंप्लीट पेपर डिस्कशन के साथ। उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है सुबह 8 बजे का एडिटोरियल शो, ये ज़रूर अटेंड करें, सुबह 8 बजे का एडिटोरियल शो। हम लोगों ने आज क्या क्या कवर किया, हम लोगों ने आज क्या क्या कवर किया, हम लोगों ने आज क्या क्या पढ़ा, हम लोगों ने आज पढ़ा ला, क्या पढ़ा, क्या क्या पढ़ा हम लोगों ने आज पढ़ा वन फुल पेपर, ठीक है, वन फुल पेपर आज हम लोगों ने डिस्कस किया। ठीक, चलो फिर आज के सेशन को यहीं पे स्टॉप करते हैं। बढ़िया से तैयारी करके जाइएगा, जो भी आपकी तैयारी है भरोसा रखिएगा, तैयारी तो आपकी जितनी होनी थी हो गई है, अब एग्जाम उसी पर आएगा, इस बात पे भरोसा रखिए, कॉन्फिडेंट रहिए। बस एग्जाम हॉल में समय से पहले पहुंच जाइएगा, देर मत करिएगा, क्योंकि सीजीएल में आपने देखा है एक वीडियो हमारा वायरल भी हुआ है जिसमें लगभग 23 मिलियन बच्चे देख चुके हैं, 23 मिलियन। 23 मिलियन का मतलब है 2 करोड़ 30 लाख बच्चों ने देखा, जिसमें हम कोशिश बहुत किए कि भैया एंट्री हो जाए, लेकिन भाई हो गया नहीं उसने करी। कुछ जगहों पे बच्चों ने कहा कि सर वहां पे एंट्री हो जाए गई थी, एक बार वहां पे हो गई थी, तो वहां पे कैसा क्या आदमी था, यहाँ वाला आदमी नहीं किया एंट्री। अब आपके सेंटर पे एंट्री आपके लेट होने पे ना दे, उसकी मर्जी है, आप नहीं कुछ कह सकते हैं, बस रिक्वेस्ट कर सकते हैं, और रिक्वेस्ट उसकी मर्जी माने या ना माने। तो प्लीज आप लोग टाइम से पहुंच जाना कल के एग्जाम में, देरी मत करना, ठीक है। 2 घंटा 4 घंटा पहले पहुंच जाओ भाई, कुछ कहा नहीं जा सकता, अनजान शहर होता है, कैसे क्या रोड होती है, एक दिन पहले जाके देख लो सेंटर कैसा है, ताकि आपको अगले दिन खोजने में दिक्कत ना हो। इतने साल भर से तैयारी करते हैं और फिर उसके बाद कुछ चंद सेकंड या मिनट की वजह से एग्जाम ही ना दे पाए तो पूरा साल बर्बाद, तो ऐसा ना होने पाए। एक दिन पहले ही पहुंच जाओ भैया, रात में जाके सेंटर देख लो, फिर उसके बाद अगले दिन जाओ पेपर देकर आओ, ठीक है, ध्यान रखो। चलो ठीक है, थैंक यू वेरी मच, उम्मीद करता हूँ बढ़िया लगा। Thank you very much, thank you very much, thank you, thank you.